मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 11 सितंबर सोमवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन, आपके राशिफल के बारे में आपको बताएंगे। उससे पहले जान लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज दिन सोमवार, तारीख 11 सितंबर, सावन मास की कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि ग्यारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। उसके बाद त्रयोदशी तिथि और सूर्य सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ऐसे में आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा, लव लाइफ और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आज के दिन कौन से क्षेत्र में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी हो सकती है, आपके घर वाले, परिवार वाले और समाज वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी, आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा, कौन सी दिशा में यात्रा करना आपके लिए शुभ रहेगा, कौन सी कार्य को करते समय आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत होगी, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आज का दिन आपके लिए सबसे बढ़िया रहने वाला है। आज आपके सभी काम, जिस भी काम को आप करोगे वो सभी काम आपके आज आसानी से पूरे होंगे। किसी भी काम को पूरा करने या किसी नई योजना की शुरुआत करने के लिए आज का दिन आपके लिए सबसे शुभ और उत्तम रहेगा। आप किसी नई योजना को बनाकर किसी व्यापार व्यवसाय को करने की कोशिश कर रहे हो या किसी नए कार्यक्षेत्र में आप अपना योगदान देना चाह रहे हो तो आज का दिन आपके लिए सबसे सर्वोपरि और काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है, आपके अनुकूल साबित होगा। परंतु आपके जीवन साथी के साथ आज थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है या किसी बात को लेकर थोड़ा सा बहस हो सकता है। आप शाम तक चिंता न करें, शाम तक आपकी सारी ज़रूरतें आस-, आसानी से पूरी होंगी। आप जीवन साथी के साथ किसी वैवाहिक उत्सव में शामिल हो सकते हैं। पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। आप आज के दिन आप किसी मित्र से हुई गलतफहमी को दूर कर सकते हैं। इस राशि के जो लोग विवाहित हैं उन लोगों के लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। उन लोगों के जीवन साथी के साथ संबंध काफ़ी अच्छे होंगे। जीवन साथी को खुश करने के लिए आप कोई नया गाड़ी, नया वाहन या कोई नया गिफ्ट दे सकते हैं। आज का दिन आपके लिए सबसे उत्तम और काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। मित्रों, आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करने की ज़रूरत होगी। गुस्सा आपके बने बनाए कार्य को भी बिगाड़ सकता है, इसलिए गुस्से को आप कंट्रोल में रखने की अवश्य कोशिश करें। और इसी के साथ आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप गुस्सा कंट्रोल नहीं करोगे तो आपके बने बनाए कार्य बिगड़ सकते हैं, कुछ लोग आपका विरोध कर सकते हैं।
आज आप काम से छुटकारा पाकर बच्चों के साथ समय बिता सकोगे, परिवार वालों के साथ समय बिता सकते हैं। इस राशि के जो लोग कर्मचारी हैं उन लोगों को ऑफिस में बॉस से वाहवाही मिल सकती है। आपके आपने जो भी प्रोजेक्ट लिया है उनको समय से पहले ही पूरा कर दोगे, जिससे कि आपके पद में प्रमोशन, सैलरी में बढ़ोतरी होने वाली है। स्वास्थ्य के लिहाज से भी आपका दिन काफ़ी बेहतरीन रहेगा। आज के दिन लव मेट के लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। जो लोग इस समय सिंगल हैं उन लोगों के जीवन में इस समय थोड़ा सा डबल होने का मौका भी मिलेगा। आप कहीं घूमने जाने का प्लान बना सकते हैं और कार्यक्षेत्र में काफ़ी बड़ी खुशखबरी और त्रुटि भी आपकी दूर होने वाली है। आज आप यथासंभव जो हो ज़रूरतमंदों को मदद जरूर करें। ज़रूरतमंदों की मदद करने से आपके सभी कार्य पूरे होंगे और आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न और खुशी रहोगे। आज का दिन आपके लिए अनुकूल वातावरण को भी लेकर आने वाला है। आपके स्वास्थ्य में काफ़ी सुधार होगा। अगर आप काफ़ी लंबे समय से सुधार परेशानी में से घिरे थे तो आपकी परेशानी दूर होंगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आप लोगों के जीवन की समस्त परेशानियां, समस्त दुख तकलीफें दूर होने वाली हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग सरकारी एग्जाम की तैयारी करने वाले छात्र हैं उन लोगों को सफलता मिलने का योग बन रहा है। आप जहां हैं, जो भी ज़रूरत लगे आप उन सभी कार्यों को करने की अवश्य कोशिश करें। आप आज जहां भी ज़रूरत लगे वहां समझौता करने के लिए तैयार रहेंगे। आपके साथ कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपके भरोसेमंद है, वो आपके साथ धोखा कर सकता है या आपको धोखा दे सकता है। इसलिए आप किसी पर भी भरोसा ना करें। यहाँ तक कि आपको आप जो भी कार्य करें उसे आप बहुत ही सोच समझ कर और बारीकी से करने की कोशिश करें। किसी से भी आप उलझे ना, बकवास ना करें। मित्रों, आज का दिन आपके लिए एक और बड़ी खुशखबरी लाने वाला है। जो लोग बेरोजगार हैं, बेरोजगारों को रोजगार की प्राप्ति होंगी और आप अपनी योग्यता से अपने परिवार का नाम रोशन कर सकोगे। आज के दिन कोई करीबी खुशियों को दोगुना कर सकता है। घर में सुबह-सुबह आपको कोई बड़ी ऐसी खुशखबरी मिल सकती है जिसका आप कई सालों से या कई दिनों से बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। वह खुशखबरी आपको सुबह-सुबह प्राप्त मिलने वाली है। वहीं दोस्तों के साथ शाम को आप कहीं घूमने जा सकते हैं या फिर शाम को आप दोस्तों से मुलाकात कर सकते हैं। आज नवविवाहित दंपतियों के बीच छोटी-मोटी नोक-झोंक हो सकती है, जो आपके रिश्तों में और ज़्यादा मधुरता लाएगी, जो आपके रिश्तों को और ज़्यादा मधुर और ज़्यादा अच्छा करने वाली हैं। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि लवमेट के साथ अगर आप लॉन्ग ड्राइव पर जाने का प्लान बना रहे थे तो उसे भी आपको कैंसिल करना पड़ सकता है, क्योंकि आपका कोई महत्वपूर्ण काम आ सकता है, जिसके कारण आपको कहीं घूमने जाने का मौका भी पोस्टपोन करना पड़ सकता है।
आपको आज नए उमंगों से भरा हुआ दिन रहेगा। आप जितना अधिक मेहनत करेंगे आपको उसी के अनुकूल लाभ की प्राप्ति होगी। आपके संतान की सफलता पर बधाइयाँ देने वाले लोग आएंगे, आपके घर आने वाले हैं। अगर आप काफ़ी दिनों से पैसा आपका रुका हुआ है या कोई ऐसा शख्स है जो आपसे उधारी ले चुका है तो उनसे भी आपको पैसे वापस मिलने के योग दिख रहे हैं। आपका रुका हुआ पैसा भी, रुका हुआ धन भी आपको वापस मिलेगा। आपके दैनिक कार्य आज आसानी से पूरे होंगे। दैनिक दिनचर्या काफ़ी अच्छी रहेगी। आप घर में स्वादिष्ट भोजन का आनंद ले सकोगे। स्वाद भरा भोजन आपके लिए आज काफ़ी ज़्यादा शरीर में आपकी ताजगी लाने वाला है। आप दोस्तों के साथ खुशमिजाज और दोस्ताना स्वभाव रखोगे। किसी के साथ आप मनमुटाव या भेदभाव न करें, अन्यथा आपके जीवन में थोड़ी मोड़ी परेशानियां बड़े संकटों से आपको सामना करवा सकती हैं। इसलिए आपको आप समझ सोच समझ कर बोलने के प्रयास करें। आज आपके पड़ोसी भी आपके कार्यों की तारीफें करेंगे। घर के लोगों का सहयोग मिलेगा। अगर आप निवेश करना चाहते हैं, आप किसी ऐसे फील्ड में निवेश करना चाहते हैं जहां आप पैसे को लगाना चाहते हैं, तो आप निवेश करने से पहले अच्छे से समझ सम, सोच समझ कर ही निवेश करें, अन्यथा आपके पैसे डूब सकते हैं। आपके बच्चे आपके बिजनेस में या आपके कार्य में आपका सपोर्ट करेंगे। पुराने मित्रों के साथ समय आप अच्छा व्यतीत कर सकोगे, परंतु आप किसी भी ऐसे व्यक्ति से दूर रहें जो आपके साथ चिकनी चुपड़ी बातें करके आपसे काम निकलवाने की योजना में बने रहते हैं या काम निकलवाने के फिराक में लगे रहते हैं। ऐसे में आप चिकनी चुपड़ी लोगों से बातें जो करते हैं उनसे आपको संभल कर रहने की ज़रूरत होगी। इस राशि के लोगों को अपनी सेहत का ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। बाहर के खान पान, जंक फूड इत्यादि को परहेज करके रखना होगा। अगर आप बाहरी खानों पर ज़्यादा जोर दोगे तो आपका स्वास्थ्य इस समय खराब हो सकता है, इसलिए आपको बाहरी खानों से परहेज करने की ज़रूरत होगी। साथ में रिश्तेदारों के साथ आपके रिश्ते फिर से तरोताज़ा होंगे, आपके बिगड़े हुए रिश्ते फिर से बनेंगे। आप दफ्तर में मशीनों की खराबी परेशान का सबब बन सकता है। आप अगर कोई ऐसे ऑफिस में कार्य करते हैं जहां मशीनों का ज़्यादा उपयोग होता है तो मशीन आपका कोई ख़राब हो सकता है, जिससे कि आपके कार्य में बाधा आ सकती है और थोड़ा सा आपको परेशान कर सकती है। आप किसी भी परिस्थिति में घबरा कर भागेंगे तो वो आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी। बेहतर होगा उसे आप उसी समय सॉल्व कर लें, समय देकर आप उसे सॉल्व कर लें। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।